देखो ये सवाल है, Sarita bought two by five metre of ribbon and Lalita three by four metre of ribbon. What is the total cost, total length of the ribbon they bought. अगर हम इसको सवाल को आसान कर दें कि सरिता ने दो मीटर का ribbon लिया, नीचे का हटा दें, और ललिता ने चार मीटर लंबा ribbon लिया। हम कहें what is the total length of the ribbon, total length कितनी हुई ribbon की, तो दो प्लस तीन पाँच हो जाएगा। बस वही करना है, बस इसमें फ्रैक्शन में दे दिया है टू अपॉन फाइव और थ्री अपॉन फोर। आपको थोड़ी सी मैथ्स आनी चाहिए, ठीक है। तो हम कैसे करेंगे इसको देखें, बस सिर्फ ऐड कर देना है। बस ये है कि इसमें स्टेटमेंट लिखना होता है, तो आप थोड़ा सा बना के लिख देंगे, सॉल्यूशन डालेंगे हेडिंग इस तरह से, अच्छे नंबर अगर लाने हैं प्रॉपरली। सरिता बॉट इतने मीटर ऑफ ribbon, ठीक है, तो कुछ भी आप लिख सकते हैं, या यही लिख दें जो लिखा है आपको, सरिता बॉट इतने मीटर ऑफ ribbon, ठीक है। तो या ऐसे भी लिख सकते हैं length of the ribbon bought by Sarita, ठीक है। कुछ भी बना के लिख सकते हैं, डरना नहीं चाहिए, कैसे भी आपको अपनी बात समझानी है, ठीक है। तो आप सिंपल सा ऐसे लिख लीजिए, Sarita bought ribbon of length two by five metre, ठीक है। और ऊपर लिखा है ललिता ने कितना लिया, फिर यही चीज़ ललिता के साथ लिख देंगे, ठीक है। यही चीज़ सरिता की जगह बस ललिता लिखिए, बाकी पूरा same. Lalita bought ribbon of length कितना, थ्री बाई फोर मीटर, ठीक है। कह रहे हैं total length of the ribbon they bought, तो यही लिखेंगे जो क्वेश्चन में पूछा था, यहाँ से पूरा लिख देंगे total length of the ribbon they bought equal to total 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 length of the ribbon they bought, पूरा क्वेश्चन से इक्वल टू दोनों को ऐड कर दे, two by five plus three by four. अब इसको ऐड करना आना चाहिए, सारा मसला तो यहीं पे है। ऐड करने के लिए अगर डिनोमिनेटर सेम होता, यहाँ भी फाइव है यहाँ भी फाइव, तो आसान होता, दो तीन पाँच ऊपर भी कर देते, लेकिन डिनोमिनेटर सेम नहीं है, अलग अलग है, तो इन दोनों का एलसीएम लेंगे। ये दोनों आपस में को प्राइम नंबर हैं, एक दूसरे के टेबल में नहीं आते हैं, तो इन दोनों को मल्टीप्लिकेशन ही इनका एलसीएम होता है। फाइव फोर द ट्वेंटी, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, यही इनका एलसीएम हो गया। अब फाइव का टेबल में ट्वेंटी आता है क्या, फाइव फोर द ट्वेंटी फोर बार में, तो फोर यहाँ लिखा, फाइव के ऊपर जो था उससे मल्टीप्लाई कर दिया। इसी तरह फोर के टेबल में ट्वेंटी आता है, क्या? फोर फाइव द ट्वेंटी फाइव लिखा, इसके ऊपर जो था उससे मल्टीप्लाई कर दिया। लेकिन बीच में जो प्लस लगा हो चाहे माइनस लगा हो वो लगा देंगे। अगर मल्टीप्लाई लिखा होता है तो कटम पिटी मचाते हैं, डिवाइड होता है तो भी मल्टीप्लाई में चेंज करके कटम पिटी मचाते हैं, लेकिन प्लस या माइनस लगा हो तो सिर्फ यही मेथड है कि इन दोनों का एलसीएम लो, नीचे वाले नंबर का टेबल इतनी बार पढ़ो कि ये वाला नीचे वाला नंबर आ जाए, फिर उसके ऊपर जो है उससे मल्टीप्लाई कर दो, फिर ये वाला नीचे वाले नंबर का टेबल इतनी बार पढ़ो कि ये आ जाए, फिर इसके इसके ऊपर जो है उससे मल्टीप्लाई कर दो, आंसर जो है इसका, ठीक है। या इससे इसको डिवाइड करो जो आंसर है इससे मल्टीप्लाई, या इससे इसको डिवाइड करो जो आंसर है इससे मल्टीप्लाई करो, ठीक है, ये तो पता ही होगा। Four two the eight, five three the fifteen upon twenty. अब ये कितना होगा, पंद्रह पाँच बीस तीन बीस तीन तेईस अपॉन ट्वेंटी। तो ये लेंथ जो क्लोज इसने किया है कितनी है, twenty three by twenty. Okay, आपको एक बात ये भी पता होना चाहिए कि जब भी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में आंसर आए, नीचे वाला नंबर छोटा ऊपर वाला बड़ा, इसे इम्प्रॉपर फ्रैक्शन कहते हैं, तो हमेशा डिवाइड करिएगा आंसर मिक्स फ्रैक्शन में या पॉइंट में निकालिएगा, ठीक है। तो अगर प्रॉपर है तो ज़रूरी नहीं होता है, ये इम्प्रॉपर में है यानी नीचे वाला नंबर छोटा है तो ये बाहर रहेगा, रफ कॉलम में करिए खींच के, ऊपर और अंदर रहेगा, ठीक है। हमेशा नीचे वाला नंबर बाहर, ऊपर वाला अंदर, चाहे नीचे हो चाहे ऊपर नीचे वाला, ठीक है। ये नॉर्मल डिवाइड के केस में, इम्प्रॉपर के केस में हमें मिक्स फ्रैक्शन निकालना पड़ता है, ये हम कह रहे हैं। ट्वेंटी ट्वेंटी बचा थ्री, तो यहाँ आंसर आ गया वन थ्री बाई ट्वेंटी। जो होता है, जो एक फॉर्मूला होता है Q R upon mix fraction का फॉर्मूला, क्यू माने क्वोशेंट, क्वोशेंट क्या है आपका वन है, रिमाइंडर क्या है आपका थ्री है, डिवाइजर क्या है आपका ट्वेंटी है, ये आपका आंसर, ठीक है, क्यू आर डी। क्लियर है, ये हो गई बात, ऐसे आंसर निकलता है। समझ में आ गई बात। बस जब इस तरह का सवाल हो कि किसी ने कुछ खरीदा और जो है इतना का वो इन्होंने इतना लिया, तो टोटल जब भी टोटल जब निकालना हो तो ज़्यादातर समझिएगा प्लस, ठीक है।